Drawing Education channel में आपका स्वागत है। आज हम 8th class के कोण फर्स्ट, सेकंड और थर्ड बनाएंगे। तो फर्स्ट कोण है ए बी रेखा पर साधारण रीति से एक ही आकृति में सम पंचभुज, षटभुज तथा सप्तभुज बनाओ। इसके लिए सबसे पहले एक सरल रेखा ए बी लेंगे। आप चाहो चार सेंटीमीटर या पाँच सेंटीमीटर ले सकते हो। इसको नाम देंगे ए और बी। अब ए बी जो रेखा है इसका समद्विभाजन करेंगे। सरल रेखा के आधे से ज़्यादा प्रकार निकालकर एक चाप बी से लगाएंगे। और दूसरी चाप ए से लगाएंगे। जहाँ पर ये दोनों चापें आपस में कटती हैं उन बिंदुओं को मिलाते हुए एक डॉटेड लाइन लेंगे। जहाँ पर ये समद्विभाजन की रेखा ए बी रेखा को काटती है, ये है बिंदु जे। अब बिंदु बी पर 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। 90 डिग्री के कोण को जो रेखा है वो डॉटेड में लेंगे। अब बिंदु बी पर प्रकार रखकर ए के बराबर निकालेंगे और 90 डिग्री के कोण को काटते हुए इसे आगे की तरफ बढ़ाएंगे।
जहाँ पर ये चाप 90 डिग्री के कोण को काटती है, ये है बिंदु के। ए और के को डॉटेड लाइन में मिलाएंगे। ए और के रेखा समद्विभाजन की रेखा को जहाँ पर काटती है वो है नंबर फोर, और जहाँ पर चाप समद्विभाजन की रेखा को काटती है वो है छः। अब चार और छः जो नंबर हैं, इन दोनों नंबर का पॉइंट, इन दोनों पॉइंट का समद्विभाजन करेंगे। इन दोनों के समद्विभाजन से जो पॉइंट हमारे पास आएगा वो होगा फाइव। चाप के, चाप जहाँ पर आपस में मिलती है उन्हें मिलाते हुए डॉटेड लाइन लेंगे और समद्विभाजन की रेखा को ये जहाँ पर काटती है वो है नंबर फाइव। अब जो फोर से फाइव और फाइव से सिक्स है, ये गैप बराबर हैं, तो हम फाइव से सिक्स पर प्रकार निकालकर ऊपर की तरफ को चाप काटेंगे और इसी तरह से four five six seven eight number देंगे। अब पहली जो हमें बनाने के लिए पंचभुज दी हुई है, सम पंचभुज, तो हम पाँच पर प्रकार रखकर ए तक प्रकार निकालेंगे और एक चाप लगाएंगे। ए से बी तक ये चाप लगाएंगे। अब ए से बी के बराबर प्रकार निकालेंगे। और दी हुई चाप को काटेंगे। इस तरह से ये बराबर पांच भागों में बंट जाती है। ए बी पहला भाग होता है, उसके बाद जो हमने चाप काटी है उससे ये सम पंचभुज बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से कोई भी अगर हमें बनाने के लिए साधारण रीति से कोई भी कोण बनाने के लिए कहें तो ये समपंचभुज है।
ये समपंचभुज बनकर तैयार हो गई है। अब षटभुज बनाने के लिए जो हमने पॉइंट्स में सिक्स है, जो छः है, इससे हम ए के बराबर प्रकार निकालेंगे और एक चाप लगाएंगे। ए से बी तक ये चाप हम लगाएंगे, जैसे हमने सम पंचभुज बनाने के लिए लगाई थी वैसे ही षटभुज बनाने के लिए लगाएंगे। अब ए से बी के बराबर प्रकार निकालेंगे और चाप को काटेंगे। ये बराबर छः भागों में इस चाप को काटती है। ए भी हमारे पास पहली भुजा होती है, उसके बाद बाकी पांच भुजाएं ए बी के नाप से काटेंगे। तो ये सम षटभुज बनकर तैयार हो गई है। अब सप्तभुज के लिए भी सेम ऐसे ही सेवन से हम ए तक प्रकार निकालेंगे, फिर चाप लगाएंगे, सात से ए और बी तक चाप लगाएंगे, फिर ए और बी के बराबर प्रकार निकालेंगे और ली हुई चाप को काटेंगे। तो ये चाप इसे बराबर सात भागों में बांट देती है। तो ये हमारा कोण बनकर तैयार हो गया है। सेकंड क्वेश्चन है, दी हुई ए बी रेखा पर प्रकार द्वारा समषटभुज बनाओ। इसके लिए पहले ए बी रेखा लेंगे, ये चार सेंटीमीटर ली, ए बी, ए से बी के बराबर प्रकार निकालेंगे और एक सेंटर की तरफ को चाप लगाएंगे और उसी तरह बी से इस चाप को काटेंगे। ये बिंदु ओ है। ओ से ए के बराबर प्रकार निकालेंगे और एक चाप लगाएंगे, ए से बी तक चाप लगाएंगे केंद्र बिंदु से। इसमें जो ए बी हमारे पास होता है ये समषटभुज की एक भुजा होती है, इसलिए ए बी के बराबर प्रकार निकालकर वृत्त को हम छह भागों में बांटते हैं। तो ये समषटभुज की बांट हो गई है। इन्हें हम नाम देंगे सी, डी, ई और एफ। अब इन बिंदुओं को एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को मिलाते जाएंगे तो ये समषटभुज हमारे पास बन जाती है।
समषटभुज, जिसकी छह भुजाएँ समान हों। तो ये समषटभुज बनकर तैयार हो गई है। थर्ड क्वेश्चन है, ए बी रेखा पर प्रकार द्वारा समपंचभुज विशेष रीति से बनाओ। इसके लिए पहले ए बी रेखा लेंगे। आप अपनी मर्जी से ले सकते हो जितनी लेनी हो। मैंने चार सेंटीमीटर ली है, ए और बी। अब ए बी रेखा जो है इसका समद्विभाजन करेंगे। सरल रेखा को आधे से ज़्यादा प्रकार निकालकर ए और बी से चाप लगाएंगे और जहाँ पर चापें आपस में मिलती हैं उन्हें डॉटेड लाइन में मिलाएंगे। इस तरह से ए बी रेखा का समद्विभाजन हो गया। जहाँ पर समद्विभाजन की रेखा ए बी रेखा को काटती है, ये है बिंदु पी। अब ए बी के बराबर प्रकार निकालकर पी से हम समद्विभाजन की रेखा को काटेंगे। इस बिंदु को नाम देंगे ओ। ए ओ को मिलाते हुए रेखा आगे की तरफ बढ़ाएंगे। ए से पी के बराबर प्रकार निकालेंगे और ए ओ रेखा को ओ पर प्रकार रखकर काटेंगे। अब ए से आर के बराबर प्रकार निकालकर समद्विभाजन की रेखा को काटेंगे। तो ये है बिंदु डी। अब फिर से ए बी बराबर प्रकार निकालेंगे, डी से नीचे की तरफ को चाप लगाएंगे। प्रकार को इतना ही रखकर लगाई हुई चाप को ए और बी से काटेंगे। तो ये बिंदु है सी और ई। इस तरह से विशेष रीति से ए बी सी डी समपंचभुज बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.